हाँ दोस्तों जियो अपने 5G plans launch करने वाला है तो 5G plans कब तक आएंगे और कब तक free trial मिलेगा और क्या ये 5G plans affordable रहेंगे तो कितने के रहेंगे उसी के वरे में मैं आज आपसे बाग करने माला हूँ तो चले वीडियो को start करते हैं आपको पता हो कि जयो 5G trial 2022 में start हुआता है और आपको पता होगा कि जयो हर साल 2021 अगर्ष्ट को जयो अपने सारे upcoming launches और products के बारे में बताता है जिसको AGM कहता है AGM का मतलब Annual General Meeting दोस्तों ये Monday मतलब परसो Monday है ना Monday दो बजे ये start होता है इस AGM यह Annual General Meeting है ना उसके अंदर जयो क्या-क्य Announcement कर रहा है उसके पुरा पता नहीं है दोस्तों कुछ expected announcement है दोसके बरे में आपको बताऊंगा तो पहला जियो 5G smartphone के बरे में बताने वाला है दोस्तों और दूसरा जियो air fiber और तीसरा और last expected announcement जियो 5G plans है दोस्तों तो पहले हम जियो 5G smartphone के बरे में बात करेंगे दोस्तों ये 5G phone होने वाला है जैसे कि आपको कि जियो फोन बारत वीटू बलके आया था और उससे पहले जियो फोन बलके आया था ना वो दोनों 4G स्माटफोन थे यह 5G स्माटफोन आने वाला दोस्तों यह अंडर 10,000 होने वाला है अगर आपको इसके बारे में पुरा जानकरी चाहिए तो आप इस वीडियो को देखें दोस्तों इस वीडियो में सारा सब कुछ बता चुका हूँ आप इस वीडियो को देख सकते हैं उसका लिंक में कमेंट और डिस्कृष्टन में दे दूँगा और दूसरा यह जियो एर फबर क्या है यह एक ब्रॉट्वेंड है दोस्तों कुछ इस तरह दिखता है और बोल आपको बता सकता हूँ कि यह 5G plans affordable रहने वाला है और मुझे लगता है कि इसका price 250 या 250 से उपर रहने वाला है दोस्तों और data unlimited रहेगा या नहीं उसके वारे में कुछ पता नहीं है दोस्तों वो तो आने वाला वक्ती हमें बता सकता है तो दोस्तों जियो फोन 5G smartphone का वीडिय आप नहीं देख चुका है तो आप इस वीडियो के ओपर क्लिक कीजिए वो वीडियो प्ले हो जाएगा आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं रहे तो आप पेट्रोल प्लस एलेक्ट्रिक दोनों पर चलने वाला Splender Pro गाडि देखना चाता है तो इस वीडियो के ओपर क्लि कीजिए वो वीडियो प्ले हो जाएगा मिलते हैं अगली वीडियो में नमस्ते